अनुपमा से नफ्रित में आध्या ने उठाया कौन सा बड़ा कतम क्या एक अंजान करवा पाएगा मान को एक क्या छोटी और बड़ी अनु को फिर से मिला पाएगा अनुज सूपरस्टार शेफ कॉम्पटेशन जीत पाएगा अनुपमा नमश्कार मैं हुईमानी और आप देख रहे हैं इंस्टाफीड दोस्तों आपसे खुजारिश है कि वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को फॉलो और सब्स्क्राइब कर लें और साथी बेल आइकन भी जरू प्रेस करें अनुपमा सीरिल में होने वाला है कुछ ऐसा जो फैंस को करतेगा आग बबूला जी हां इस बार शो में आध्या करेगी नफरत और चड़ की सारी हदें पार जब अनुपमा की प्यारी चीज को करतेगी तबह साथी किरदार कराएगा अनुपमा को अपने दिल में छुपे प्यार का एहसास कहने की जुरूरत नहीं कि आने वाले एपिसोट्स में आशू, खुशी और दुख दोनों के देखने को मिलेंगे आईए जानते हैं अनुपमा की जिंदगी में आने वाला है कौन सा नया तूफान अनुपमा की लेटिस्ट प्रोमो में आप देखेंगे कि अनुच अनुपमा के लिए एक टाइरी लेकर आएगा जिसमें कई इंडियन और इंटरनाशनल कुजीन्स की रेसिपीज लिखी होगी अनुच उसे कहेगा ये है तुम्हारा वेपन, तुम्हारा हतियार ये देखकर अनुच बहुत खुश हो जाएगी और अनुच से कहेगी सच में जैसे महाभारत में अरजुन के सार्थी श्रिकुष्ण थे वैसे ही इस कॉंपुटिशन में ये डाइरी मेरे लिए मेरी सार्थी है अब जाने से पहले इसे एक बार पढ़ कर जाऊंगी लेकिन उन दोनों की बाते सुन लेगी आद्या और घुस्से में लेगी एक फैसला बात में जब अनुपमा अपने डाइरी ढूंडेगी तो वो देखेगी कि आद्या उसे चड़ में फाड लही है ये देखकर पहले तो अनुप चौक जाएगी और फिर उसे बहुत दुख होगा कि उसकी खुद की बेटी उससे इस हद तक नफरत करती है और वो रोने लगेगी ताधी प्रोमो में आप ये भी देखेंगे कि अनुपमा की डांस टीचर दिया उसे समझाएगी कि शृती और अनुच की शादी आध्या को बहतर नहीं बलके और कमजोर बना सकती है वो कहेगी अनुप कितना ही मौडर्ण क्यों न हो जाएं मुवान कर जाएं, फ्रेंज बन जाएं पर प्यार कभी नहीं मडता है और वो भी ऐसा प्यार जिसके पीछे 26 सालों का इंतजार हो एक तरफा प्यार वाली शादी चल पाएगी और अगर नहीं चल पाई, तो क्या ये आध्या के लिए एक और शौक नहीं होगा कि सुनकर अनुपमा को लगेगा करारा जटका और वो सोच में बढ़ जाएगी कि क्या सिर्फ छूटी अनुप के लिए किया जा रहा उसका और अनुच का ये त्याग सच में उसे फाइदा पहुचाया पाएगा या नहीं तो देखा आपने दोस्तों, जहां एक तरफ अनुपमा दिया की बात सुनकर अनुच के साथ अपने रिष्टे को लेकर दो राही पर आ गई है तो वहीं दूसरी तरफ आद्या की नफरत अपने लिए हर दिन बढ़ते हुए देखकर वो उसके साथ एक परिवार बनाने की तो दूर एक छट के नीचे रहने के बारे में भी नहीं सोच सकती अब वहीं शादी होने दे या इस बारे में अनुच से बात करें के सोच सोच कर कश्म कश्मे पढ़ने वाली है हमारी अनुच साथ ही कुकिंग कॉंपटिशन में उसका सफर भी अब और मुश्किल होने वाला है अब अनुपमा के जिंदगी में आएगा कौन सा नया मोर जानने के लिए कल तक का करें इंतसार और हाँ इंस्टरफीट का बेल आइकन प्रेस करना ना भूले